बिस्मिल्लारमान मैं असलाम अलेकुम मातवान जी टीचर्जर का सुम्रो लेक्चराराफ। गर्वर्मेंट कालेज फार वुमन अजमा ताँ जी सिंधी जो उन्वान इल्म अदब जी तरह की जा तरीका सांगत हाजिर थी हैं जी उनने थे थोड़ी रोशनी विजी ताँ जो जो असल मकसद का आगाकान यानि अदब जी तरह की केड़े उसूलन अई तरीकन ते हलन सां मुम्किन आए जी को तमाम एहम कमाए जी जी हासलात खास सवाए शायद अधीब अई दुनिया जी हर डाए मानों जी कोशिशों अधूरू रह जादू जी ब्या उनना जी जिकर आई फिकर अची वाने तो तहजीब तादीब तारीख एंई इल्म अदब अई सवाने निगारी मां समझा थी इनन तरीकन खापे रहां असां इल्म अदब के समझां जी तमाम एहम जरूता है ता अदब जी लफजी माना चाहे एंई वो इल्मी अदबी सूरत में की आजऑ दो पाई हो ता अदब जी लफजी माना आना थी अचाहूं तक एंसान जी सोना ना इसु तरह लफजन टेहरीर है जी मां अगलों मुतासिच थे छी अंई उना की ऐसा अदब सरें सग़ था दो अदब मह mówar। इसला। थे थी आध़ तालीम से भरल हुंझ मद मुझ्णी थे थी तादीब जी लवजी माना आये इसलागान इन जी करें तालीम अगर इसलाई सूरत में अचेती तो ववदी का असराय थी यह को बैतरीन इंसान ठाय थी पाएं येकीनन इकड़ी बैतरीन इंसान जरें वरी अधीब थे थो तो उन्हें जो लिखनियों प्रिण बैतरीन आई मा अरुमदार फिकरते आए छाकान दा फिकर एक एड़ो मस्मून आए जिको बजाते खुद लफजन जी यान जो पूरो मवाद पेदा करे तो मैया करे तो आई जहन में असान जी फिक्र फिक्री जुज़ वरी असांखे जिक्र मा निक्तला हिक यादगीर्यों आई हाफ सो उ ना ते मुबनी खयालन खयालन जो फिक्रो तखयूल चाओ खणी जिको खयालन जो पूरो हुजूम थे तो वो औरी फिक्र के जनम लेतो आई हिके इंसान उन्हा यादगीर्यों वारे सले के फिक्री सोच मा गुजारे पने ते आने तो पयो ठीक है बाबा ताहने वरी अगर आसा तेहजीब ते चाओं फिक्र हैं जिक्रो बुन्यादी रुकुन थी वायो लिखन में पर वरी तेहजीब जो भुजण उन्हाम घणू लास्मी इया है ता अदभी सूरत में तेहजीब जो भुजण बिल्कुल इया जी हैं के मानों के महज़िब बंजान लाय मुसलसल स समार जी जरूरत हो जी हैं असां के बारे जो इखनी मिसाल वठाओं तके बारे जी तर्वियत उन्हाजी तालीम के समारे थी पई यह तैजीब सा भरे लफज अदीब जी लिखनें के असराय तो ठाई दिवायन ठीक है बाबा आएं पिलस तादीब अगर तादीब थे अच इसान जो ही मिसाल वठाओं खनी पाना तो कोई इनसान जमाने जी लोडन आई गर्दिशन उस्ताद निर्ग जी तन्वियों का पोई बंजी को मुझब शेरी बंजे थो इन अदब जे वाधाय लाइब तादीव तमाम एहम बंजे थी अदबी उसूल अंते हली के आम इनसा खास सूरत के पेदा करे सके तो ठीक है ता वर अगर असान उनना ही इल्मे अदब के तारीखी सूरत में किया आने हो था या उनना के महफूस करण जी छो जरूरत आ है ता उनना सूरत में मा समझां थी ता अदब के महफूस करण लाए असान के तारीख जी सूरत में तमाम नसल जिका जान आई तारीख जो पूरो खोजान नू आई पुराण अग्व में थेल तजर्बा उना जी हक्कीकत उनका महरूंती वेंद्यूं आई उननमा लाब आसिल न करे सगनूं येकीनन इक नई जान फराम करे सगन थिऊं पर मना उननका फायदो हासिल करे उननके का बे अदब के केड़ीतरी के समय फूस वह थहांग है जिर्ण इसनां अगिर आ कौल मैं काजी सवने अनिगारी पैश नहीं एक इनसान सवने निगारी माना पांजी हयाती जो एवाल पान लिखन अगर है एक इनसान 5 हयाती जो हालेवाल, पान लिखे तो पायओ य एज इट इस पने ते उतारे थो पायों आयों बगर के तन भी आयों नजी या बगर के ने रुकावट जीत कोई छाच मादो अगर मां ही ही गाल्यूं पांजें पने ते लिखां थो पायों जेंके ब्या पढ़न दाता हूना मां खबर नाय केड़ो तासुर वठान इबगर य प्रेड़ी तरीके सा अगर असा पूरी सदाकत सा अगर सभानय निगाली लिखां था या ब्यो इलिम अदबी सूरत में पराम कहां था पर उना में सदाकत जो हुचांट तमाम भणू एहमाई इना जी करें मां समझांती तवरी सदाकत जीका तारीक जो रूवाए या अगर सदाकत नाइद असा अदबी सूरत में सुठो सर्मायों पेश नथा करे सगम या असानी सुठी काविशन का या अदी बनी सुठी काविशन का रहें